Hello everyone, this is Asika, welcome and welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ट्राउज़र का बहुत ही प्रीटी सा design. तो ये design जो है वो आप ट्राउज़र पे भी कर सकते हो, वो आप स्लिप्स पे भी कर सकते हो। तो अगर आपको ये design सीखना है तो वीडियो इस थोड़ी सी भी स्किप ना करते हुए फुल वीडियो देखिए। तो पहले हमें design बनाना है। ये तो मैंने शॉर्ट्स वैसे ही अपलोड कर दिया पहले। अब हमें design बनाने के लिए चाहिए डेढ़ इंची चौड़ी पट्टी एक चाहिए कपड़ा, जिसे हमें फोल्ड करके नॉर्मल सी जो आ, मतलब डोरी टाइप होती है वो हमें बनाना है फीता। ये चौड़ी पट्टी है, ये चौड़ी डोरी बनेगी क्योंकि design तभी अच्छी लगते हैं। अगर आप बहुत ही पतली कर दोगे तो फिर पतला पतला बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता design के ऊपर। ये डोरी ऑलमोस्ट हमारा रेडी हो गया। ये जो डोरी है हमने रेडी कर लिया। अब हमें इसे पीसेस में कट करना है। तो पहले हम कट नहीं करेंगे, इतना इतना पीसेस में कट करना है। तो पहले हम कट नहीं करेंगे, दो तरीका आपको दिखाएंगे, लेकिन कट करना बहुत ही मतलब इजी होता है लगाने में। तो ऐसे दो इंच चौड़ी हमने यहाँ पे पेपर ले लिया और जो लंबाई है वो आप ट्राउज़र के मोहरी के हिसाब से आप ले सकते हो। तो इस तरह भी आप लगा सकते हो बिना कट किए। इस तरह वेस्ट कम होता है, लेकिन इस तरह लगाने में ना बहुत ही मतलब दिक्कत भी आती है कि आपको कट करना है, फिर आप कितना ही डोरी बना लोगे। तो इस तरह हमने कट कर लिया कि थोड़ी सी बर्बाद होती है तो हो जाए, लेकिन काम जल्दी होना चाहिए। तो इसलिए हमने ये जो है कट करके रखा है पहले ही। ये हमारा एक साइड का कंप्लीट हो गया। अब हमें क्या करना है, दूसरी साइड पे भी सिलाई लगानी है। बहुत संभल कर बराबर होनी चाहिए, क्योंकि ये थोड़ी भी एड़ी टेढ़ी हो गई तो फिर design का जो लुक है पूरी की पूरी बर्बाद हो जाएगी। इसलिए आपको ये ध्यान में रखना है कि ये बराबर होनी चाहिए, इसलिए हम पेपर यूज़ कर रहे हैं। अब जो एक्स्ट्रा है वो उसे हम कट कर लेंगे, क्योंकि एक्स्ट्रा हमें चाहिए नहीं, तो एक्स्ट्रा हमने कट कर लिया। ये हमारा रेडी है। अब हमें चाहिए जो नॉर्मल सी और design बनाने के लिए जो प्लीट्स डालेंगे हम नीचे की साइड पे, उसके लिए हमें कपड़ा चाहिए। तो उसके लिए हमने यहाँ पे थ्री इंच चौड़ी पट्टी ली है एंड लंबाई इसकी आप जितनी ले सकते हो, आपकी जितनी मतलब मर्जी है आप ले लो। अगर बच जाए तो फेंक दो और ना बचे तो फिर लगा लो।
तो इस तरह छोटी छोटी प्लेट्स डालना है हमें। ये बाद में भी हो सकता है, लेकिन आप पहले बना लोगे तो जो design है वो बनाते हुए आपको परेशानी भी नहीं होगी और आपको इरिटेशन भी नहीं होगा कि ये design के लिए आपको बनाना है। पहले ही बना लो, बहुत इजी रहते हैं। मुझे इस तरह ही इजी लगते हैं, इसलिए मैं पहले बना लेती हूँ। तो यहाँ पे जो है मैंने बना लिया। ये जो हमारी प्लेट्स है वो भी रेडी है। अब हमें चाहिए जो हमारी मोहरी है वो चाहिए हमें, वो हम उल्टी साइड पे रखेंगे, पेपर हम सीधी साइड पे रखेंगे एंड जो हमारे ट्राउज़र की जो मोहरी है उससे हम उल्टी साइड पे रखेंगे। रख के एक नॉर्मल सी सिलाई देनी है हमें। इसमें कोई मतलब वो नहीं है कि ये कितनी सिलाई देनी है, ये करनी है, वो करनी है, कोई बात नहीं है। यहाँ पे नॉर्मल सी सिलाई देनी है। तो हमने यहाँ पे नॉर्मल सिलाई लगा ली। अब हमें क्या करना है, एक चाप सिलाई लगानी है, क्योंकि design जो है वो हमारी झांके ना, मतलब जो खिड़की बनाई है हमने वहाँ से झांक सकती है, तो ना झांके इसलिए हमने यहाँ पे चाप सिलाई लगा दिया। ये हो गया। अब हम क्या करेंगे, जो हमारी मतलब चूड़ीदार की जो है कुर्ती, चूड़ीदार कुछ भी बोलो, उसकी पट्टी बची हुई थी, तो हम क्या करेंगे, हम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करेंगे, हम इसे भी लगा देंगे और design और इन्हांस करेंगे। तो नॉर्मल सी हम इसे उल्टी साइड रखेंगे, रखते हुए एक और नॉर्मल सी सिलाई लगा लेंगे, जो सीधी सिलाई होती है, कोई बात नहीं है। इस सिलाई के लिए हमें कोई मतलब ऐसे ताड़म ताड़ जोड़ ताड़ नहीं करना है। तो अब हम क्या करेंगे, एक चाप सिलाई यहाँ पे भी लगा लेंगे, क्योंकि खिड़की तो यहाँ से भी है। तो अब हमने ये सिलाई भी लगा ली। अब देखो कितनी खूबसूरत design बनके हमारे रेडी हो रहा है। अब हम क्या करेंगे, प्लीट्स डालेंगे। प्लीट्स डालना है हमें। तो अब अब आपको सॉरी अब आपको अगर प्लीट्स डालना होता तो आपको दिक्कत लगती। अब हमने क्या किया, प्लीट्स पहले ही बना लिया, इसलिए हमें कोई दिक्कत नहीं है, design बहुत इजीली बनती जा रही है। अब हमने नॉर्मल सी एक सिलाई लगानी है, जिसे हमने पहले लगाया, सीधी सिलाई एक लगानी है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे भी चाप सिलाई लगाएंगे। अब कोई कहेगा कि यहाँ पर तो खिड़की नहीं है, नहीं जनाब, यहाँ पे पूरी की पूरी दरवाज़ा है, क्योंकि अगर आप यहाँ पे अगर चाप सिलाई नहीं लगाओगे तो ये जो हमारी प्लेट्स है वो परफेक्ट नहीं दिखेगी। तो ये design जो है बनके हमारा रेडी है। और हाँ, पेपर आप निकालना मत भूलिए। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe करने के बाद पास में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर दीजिए। एंड design देख सकते हैं आप हमारा कितना प्यारा सा बनके रेडी है। हमने पेपर भी उतार लिया। अब बताओ आपको design कैसी लगी।